देखिए, वैसे तो cricket का खेल बैट और बॉल के बीच की लड़ाई होता है, लेकिन फिलहाल जो भारत ऑस्ट्रेलिया की सीरीज है ना, इसने एक अलग ही शक्ल अख्तियार कर ली है, वो है सर्वाइवल ऑफ the fittest की। क्योंकि दोनों खेमे में आप देखें तो चोटग्रस्त खिलाड़ी हैं। भारत के नजरिए से देखें तो हाल थोड़ा ज्यादा बुरा है। कितना बुरा है इसका आप अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि अभी तक तो एक दिन पहले 11 खिलाड़ी की टीम बता देती थी भारतीय टीम, इस बार वैसा नहीं किया है क्योंकि आखिरी लम्हे तक वो इंतजार करेंगे। और क्या-क्या समस्याएं हैं चौथे Test मैच से पहले, इस पर हम बात करेंगे। आप देख रहे हैं ESPNcricinfo match day. तो हमारे साथ जुड़ गए हैं पूर्व भारतीय ओपनर Aakash Chopra. आकाश, सबसे पहला सवाल तो ये है ना कि बुमराह की कमी कैसे होगी पूरी इंडियन टीम में, लेकिन अच्छी खबर उससे पहले ये दे दूं कि मैच से पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, बैटिंग कोच आए थे विक्रम राठौर, उनसे जब बुमराह के बारे में पूछा गया तो he didn't rule him out. उन्होंने कहा हाँ उनको स्ट्रेन है, वो अभ्यास नहीं कर रहे, लेकिन हम निर्णय सुबह ही लेंगे। तो आपको ऐसा लगता है अगर वो एक टांग पर भी होंगे तो खिला लेंगे बुमराह को?
नहीं खिलाना चाहिए। देखिए, मुझे लगता है कि अगर वो एक टांग पर हैं तो बिल्कुल नहीं खिलाना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि इस इंजरी का 30-40% भी चांस है एग्रीवेट होने का, तो बिल्कुल नहीं खिलाना चाहिए। और एक बात और ध्यान में रखनी चाहिए, इसके एक्चुअली दो पहलू हैं। एक तो यह है कि एक साल देखिए, साल में cricket कितनी है, अभी तो यहाँ पर वो वैसे भी इंजरी के बाद वापस आए हैं, इंजरी के बाद सर्जरी हुई, सर्जरी के बाद वापस आए, इतना आसान होता नहीं है। अब बुमराह थोड़े से ऑफ कलर भी नजर आए थे शुरुआत में, पूरा 2020 का अगर पहले शुरू में देखें तो वो गेंद सही ठिकाने पे नहीं गिर रही थी। अब फॉर्म आया वापस, अब आप फिर उनको इंजरी की अगर वो चांस है इंजर्ड होने का, प्लीज मत खिलाइए, बहुत लंबा साल है, इसमें वर्ल्ड कप है, एक बात। और दूसरी बात ये, अगर कोई भी हल्का सा भी आपको लग रहा है 50-50 मामला है, चार बॉलर का तो आपका टोटल बॉलिंग अटैक है, उसमें से कहीं अगर एक आधे रास्ते में निकल गया, मैच के दौरान निकल गया, तो फिर तो बगले झांकते नजर आइएगा, क्योंकि इस बार तो रविंद्र जाडेजा भी नहीं है। तो मेरे विचार में तो just tread on the rather err on the side of caution. तो अगर लगता है कि 50-50 है, प्लीज उनको मत खिलाइए।
हम्म, तो उनकी जगह कौन आएगा इस पे हम आगे चर्चा करेंगे आकाश। उससे पहले ये पूछ लूं, एक खिलाड़ी जो हमें नजर आ रहा है क्योंकि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी चल भी रही है, ईशांत शर्मा अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, थोड़ी जल्दबाजी नहीं कर ली उनको रूल आउट करने के लिए? क्योंकि अगर रोहित शर्मा जा सकते थे आखिरी दो Test के लिए, शायद ईशांत के साथ भी किया जा सकता था।
100% उनको यहाँ होना ही नहीं चाहिए था, उनको शुरुआत से ही वो ऑस्ट्रेलिया में होना चाहिए था। जब वो एनसीए में भी अपनी तैयारी कर रहे थे तब भी एनसीए में नहीं, उनको एक्चुअली टीम के साथ होना चाहिए था। उनको एक्चुअली में निखिल, जब ऑस्ट्रेलिया गई टीम दुबई से, तो वो उनको India से जाना चाहिए था दुबई, उस बबल का हिस्सा वहीं बन जाना चाहिए था और उसके बाद बबल के साथ रहना चाहिए था, क्योंकि जो भी आपके पास वो ठीक करने की कैपेसिटी है, फिजियोज हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो सब कुछ तो ऑस्ट्रेलिया में भी मौजूद था, क्योंकि रिद्धिमान साहा की भी तो इंजरी थी, वो भी गए थे, बाकी भी कुछ इंजर्ड प्लेयर होते हैं वो जाते हैं। तो मैं तो बहुत हैरान था उस समय भी और अब तो और ज्यादा दुखी हूँ, क्योंकि अगर आप शामी की इंजरी और उमेश यादव की इंजरी के बाद अगर आप हाइंडसाइट में देखेंगे तो कहेंगे ईशांत शर्मा तो मतलब पहले से होने चाहिए थे, अगर एक टांग पे भी उस समय थे तो शायद अब तक भागना शुरू कर देते, तो लेकर जरूर जाना चाहिए
बिल्कुल भागना शुरू कर चुके हैं। अगर आप देखें मुश्ताक अली तो काफी तेज दौड़ रहे हैं और अच्छी खासी गेंदबाजी भी कर रहे हैं। बहरहाल अब तो कुछ नहीं हो सकता, क्वारंटीन के रूल ऐसे हैं। दूसरा पॉइंट का रुख करें आकाश, वो ये है अब कौन करेगा ओपन और कौन खेलेगा मिडिल ऑर्डर में। ये सवाल हम जाहिर तौर पर इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि हनुमा विहारी बाहर हो गए हैं। अब लोग ये सोचेंगे इतनी अच्छी ओपनिंग साझेदारी थी जब रोहित शर्मा की और शुभमन गिल की, आप क्या देखना चाहेंगे?
था। सेम टू कंटिन्यू। और हालाँकि एक टेम्पटेशन रहेगा कि मयंक अग्रवाल को आप अगर खिला रहे हैं तो बतौर ओपनर खिलाइए, क्योंकि उनका तो वो नेचुरल स्पॉट है। पर सच ये भी है कि पिछले दो मैच में जब रन नहीं बने थे आपने उनको ड्रॉप किया था, उसके बाद वो तीसरा मैच खेले नहीं, उसके बाद वो चोटिल हुए, वो भी चोट से जूझते हुए यहाँ तक आए हैं। तो आ, मुझे लगता है कि एक चीज जो आपकी ठीक हुई है, आप चाहे वो शॉर्ट टर्म प्लान क्यों ना हो, लेकिन अभी तो उसी प्लान के साथ रहना चाहिए। ये इस प्लेटफॉर्म पे बहुत बार ये चर्चा हमने की थी। एक्चुअली फर्स्ट डे जब शुभमन को मैंने खेलते देखा तो मैंने शायद ट्वीट भी किया था कि शुरुआत बतौर ओपनर की है, चले जाएँगे मिडिल ऑर्डर में, पर अब हो सकता है आपको दोबारा टेम्पटेशन नजर आए, चलो ले चलते हैं, आज ही ले चलते हैं मिडिल ऑर्डर में, क्या फर्क पड़ता है। पर जो खिलाड़ी जहाँ अच्छा कर रहा है आप उसको हिला दीजिए, जो अच्छा नहीं कर रहा था उसको वहाँ बिठा दीजिए। मेरे विचार में ये गलती होगी, जो चीज ठीक है उसको मत तोड़िए।
चलिए अब आपकी प्लेइंग इलेवन का हम रुख कर रहे हैं और मैं दो सवाल पूछूँगा, उससे आपकी प्लेइंग इलेवन भी जाहिर हो जाएगी। सबसे पहले तो बुमराह के सवाल पे आ जाते हैं। आपने कहा नहीं खिलाना चाहिए अगर पचास प्रतिशत फिट हैं तो उनकी जगह आप किसको लाएँगे, नटराजन या शार्दुल?
शार्दुल ठाकुर। और शार्दुल ठाकुर को इसलिए निखिल क्योंकि वो डेढ़ साल पहले, दो साल पहले एक Test मैच खेल चुके हैं, तो इसका मतलब वो जो क्यू लगाई जाती है उस क्यू में वो बहुत आगे थे। नटराजन तो अभी अभी आए हैं। हम थोड़ा फैसिनेट हो जाते हैं, थोड़ा एक्साइटेड हो जाते हैं कि व्हाइट बॉल cricket में लड़का बहुत अच्छा कर रहा है, पर अगर आप इनके फर्स्ट क्लास के नंबर्स देखें तो बहुत साधारण नंबर्स हैं नटराजन के, और उनके विपरीत अगर आप शार्दुल ठाकुर के देखें तो 200 विकेट्स ले चुके हैं। तो मेरे विचार में आपको उसी खिलाड़ी के साथ जाना चाहिए जिसके पास वो फर्स्ट क्लास cricket की पेडिग्री हो और जो लाइन में आगे खड़ा हो। तो नटराजन के लिए हम एक्साइटेड बहुत हैं, पर नटराजन का समय मेरे विचार में अभी नहीं आना चाहिए, थोड़ा बाद में आना चाहिए।
अब जडेजा की जगह कौन लेगा? दो ऑप्शन जैसे सब जानते हैं, या तो आप साहा को लाएँ बतौर विकेट कीपर, पंत फिर खेल रहे हैं एज अ स्पेशलिस्ट बैट्समैन, या फिर आप गेंदबाज लाते हैं, उसमें दो ऑप्शन है, कुलदीप यादव स्लैश वॉशिंगटन सुंदर। आप किस तरफ जाएँगे?
ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि वो वॉशिंगटन सुंदर Test टीम में हुआ भी नहीं करते थे, पर वो टीम के साथ हैं तो फिर आप उनको भी कंसिडर करते हैं। मेरे विचार में तो आप पाँच गेंदबाज खिला ही नहीं सकते, क्योंकि अगर जाडेजा नहीं है, बैटिंग आपकी वैसे भी बहुत बार परेशानी का वजह बनी है। बॉलिंग तो थ्रू आउट भारतीय टीम ने अच्छी की है। अगर आप एडिलेड का वो घंटा देख लीजिए, आप सिडनी का पहली पारी देख लीजिए, ये तो बल्लेबाजी है जिसने आपको परेशान किया, अंत में जाके वो लोअर ऑर्डर ने बचा लिया, एक बड़ा मतलब हीरोइक एफर्ट हो गया, पर बल्लेबाजी ने वहाँ पर भी थोड़ा let down किया। तो मेरे विचार में तो आप बल्लेबाजी से बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। तो मैं तो रिद्धिमान साहा को खिलाऊँगा।
हाँ।
इसकी एक वजह तो यही हो गई कि बैटिंग कमज़ोर हो जाती है तो आप वो एक बैट्समैन फालतू खिलाइए। और दूसरी बात, जब गेंदबाजी आपके पास चार है तो फिर कीपर शायद जो ज़्यादा उत्कृष्ट कीपर है आप उसको खिला लीजिए ताकि जो दो चार पाँच एजेस पीछे जाने हैं उसमें से एक भी छिटके ना।
एक और सवाल यहाँ रह जाता है, क्योंकि अश्विन को लेकर थोड़ा सा सवाल या निशान है, जैसे हम खबरें भी पढ़ रहे हैं, पता नहीं हंड्रेड परसेंट फिट है या नहीं। मान लीजिए अगर वो अगर वो फिट है तो खेलेंगे, अगर मान लीजिए वो फिट नहीं होते तब आप किसके साथ जाएँगे? फिर कुलदीप नेचुरल चॉइस है आपकी?
एब्सोल्युटली, क्योंकि कुलदीप यादव जब पिछली बार, पिछले दौरे का आखिरी मैच जब खेले थे तो टीम मैनेजमेंट ने यही बताया था ये हमारे ओवरसीज नंबर वन स्पिनर हैं। उसके बाद से पुअर गाय, मुझे याद नहीं कि शायद कोई एक आधा Test मैच भी उसके बाद खेले हैं, वो सिर्फ़ बाहर ही बैठे होते हैं।
हम्म।
तो अब उम्मीद यही है कि अगर मौका बनता है तो आप उनको खेलते हुए देखें। अगर वहाँ वॉशिंगटन सुंदर खेल गए तो फिर कुलदीप यादव के साथ साथ मेरा दिल भी टूट जाएगा।
चलिए अब ऑस्ट्रेलिया के नजरिए से देख लेते हैं। पुकोव्स्की को हमें पता है इंजरी हो चुकी है, रूल्ड आउट है। मार्कस हैरिस आ गए हैं उनकी जगह। हैरिस का मैं जरा थोड़ा रिकॉर्ड देख रहा था, एक तो डेढ़ साल हो गया आकाश वो खेले नहीं है, एशेज में खेले थे आखिरी, और उस सीरीज में अट्ठानवे रन बनाए थे छह पारियों में, तो ये तो ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं दे सकता ऑस्ट्रेलिया टीम को।
बिल्कुल नहीं दे सकता, क्योंकि हम कह रहे हैं कि हमें परेशानी है, ये तो सामने वाली टीम को हमसे भी ज़्यादा है। पहले मैच से पांच, चौथे मैच तक ये पाँचवें नए ओपनर हो जाएँगे, तीन चार नए नए ओपनिंग पेयर हो जाएँगे। तो आप जानते हैं कि समस्याएँ काफ़ी हैं। और मार्कस हैरिस पिछली बार खेले थे, बिल्कुल सही है, कोई बहुत बढ़िया उनके आंकड़े नहीं थे। Brisbane की पिच ये कोई उनको मदद करने वाली है नहीं, ये सपाट सिडनी की पिच नहीं है। और जब आप बहुत समय से cricket, कंपेटिटिव cricket नहीं खेल के आ रहे हैं तो फिर तो और काम कठिन हो जाता है। ये तो हमने वार्नर और सपाट सिडनी की पिच पे भी देख लिया था। तो सच तो यही है कि अगर अगर नहीं, एक्चुअली मार्कस हैरिस तो पक्का खेल रहे हैं, तो यहाँ पे भारतीय टीम ज़रूर अपने आप को थोड़ा सा और चांस देगी कि ये ओपनिंग कॉम्बिनेशन या ओपनिंग साझेदारी हम लंबी नहीं बनने देंगे, इतना तो उनमें विश्वास ज़रूर होगा।
हम्म, क्योंकि आप पिच के बारे में बात करें आकाश, ये पांचवा पॉइंट भी है। अभी तक जो तस्वीरें आई हैं वहाँ से Brisbane से, एक तो हमें पता है ट्रेडिशनली तेज होती है, दूसरा थोड़ी हरी घास भी वहाँ पे नजर आ रही है। अब इसको ध्यान में रखते हुए टॉस जीतकर क्या किया जाए? कन्वेंशनल लॉजिक कहेगा बैटिंग करो, एक घंटा निकाल दो तो फिर बल्ले बल्ले है, लेकिन फिर ऐसी पिच भी आप देख रहे हैं, आप क्या देखना चाहेंगे?
कन्वेंशनल विजडम, टॉस अगर आप जीत जाते हैं तो बैटिंग कीजिए, uh, क्योंकि चौथी इनिंग में बल्लेबाजी कठिन होती है और uh, शुरू में जो हरियाली नजर आती है पिच पे वो आएगी। अगर आप वो बॉलिंग करते हैं थोड़ा सा नेगेटिव डिसीजन रहता है कि आप पीछे की तरफ थोड़ा सा पहले ही हिल पीछे की तरफ चले गए हैं। और वो जो चौथी इनिंग की बैटिंग हमने पिछले मैच में जरूर अच्छी कर दी, पर जरूरी नहीं है कि हर बार वो हो पाएगा। तो मेरे विचार में तो अगर आप टॉस जीतते हैं तो पहले बैटिंग कीजिए, मुश्किल तो होगा, पर मुश्किल तो नई गेंद और Brisbane की पिच, वो आप जब भी बैटिंग करने आएँगे तब तो होने ही वाला है, तो फिर why not वो शुरुआत से ही वो आगे की तरफ़ कदम बढ़ाइए और अपनी जो काबिलियत है उसमें विश्वास जताइए। But then having said that Rahane ने एक भी टॉस जीती नहीं है, मेलबर्न भी आ रहे थे, सिडनी भी आ रहे थे।
तो चलिए ऑस्ट्रेलिया को अब यहाँ पर निर्णय ले, लेना होगा कि वो क्या करना चाहेंगे। बहरहाल अभी तक तो सीरीज बेहद रोमांचक रही है। आखिरी Test मैच में हम जा रहे हैं, तराजू कभी एक टीम के पक्ष में जाता है, कभी दूसरे टीम के पक्ष में। यही उम्मीद है कि एक अच्छा फिनाले देखने को मिले। आप देख रहे थे ESPN cricinfo match day.